टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट आने के बाद सभी बच्चों के जहन में सबसे बड़ा प्रश्न यही होता है, क्या सर वाकई में मैं NDA के लिए एलिजिबल हूँ? और एलिजिबिलिटी डिसाइड करने का जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है वो होता है आपका एज क्राइटेरिया। तो ऑब्वियसली आज के इस सेशन में मैं बेहतर ढंग से आपको समझाऊंगा कि NDA का एज क्राइटेरिया क्या है, और ये क्राइटेरिया आपको मैं 2023 का ही नहीं बल्कि 2024 और 2025 तक बताऊंगा कि एग्जैक्टली अगर ये डेट ऑफ बर्थ आपकी है तो 2025 के होने वाले फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट तक भी आप एलिजिबल होते हैं। तो ध्यान से इसको समझना है और बिल्कुल इस सेशन को स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा, जिससे आज के बाद एज को लेकर आप में कोई कंफ्यूजन ना रहे, क्वालिफिकेशन को लेकर कोई कंफ्यूजन ना रहे। साथ ही साथ मैं कहना चाहता हूं जितने भी हमारे टेंथ एंड ट्वेल्थ के बच्चे हैं, स्पेशली टेंथ के बच्चे जो टू ईयर फाउंडेशन प्रोग्राम के लिए इस समय प्रयास करना चाह रहे हैं, और हमारे ट्वेल्थ के कैंडिडेट्स जो बिल्कुल टारगेट बैच में फोकस तरीके से लगना चाह रहे हैं, ये समय बहुत महत्वपूर्ण है बच्चा। एक एक दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपको इस इंपॉर्टेंट डे को बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट बनाना है एमकेसी के साथ जुड़ करके एक रियल, सच्ची और वास्तविक प्रिपरेशन अगर NDA के इस देश में कहीं है यूपीएससी लेवल पे तो केवल Major Kalshi Classes में है। One of the best teacher team पिछले 16 सालों से बेहतरीन अनुभव के साथ बेटा आपको गाइड करती है, जो आपको एग्जैक्टली उस स्टैंडर्ड पे पढ़ाती है जिससे आप अपने एग्जाम में सफलता ले सकें। बहुत सारे एमकेसी ने सफलता ली है, अब नंबर आपका है। क्या वाकई में आप भी वो सफलता चाहते हैं, नेशनल डिफेंस एकेडमी जाना चाहते हैं? इसी परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए बिल्कुल फटाफट बैचेज ओपन कर दी गई हैं। बिल्कुल उठाइए फोन और करिए कॉल हमें nine six nine six double three double zero double three पर, और फटाफट कॉल करके बेटा अपनी सीट रिजर्व कर लीजिए। एमकेसी का मतलब श्योर शॉट सिलेक्शन, और NDA सपना आपका अगर है तो वर्दी पहनाना हमारी जिद होगी आपको। तो बिल्कुल आइए आज जानते हैं कि NDA का एग्जैक्टली एज क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले मैं आपको समझा दूं कि आप इसको ध्यान से देखें कि हम NDA सेकंड 2023 से बात करें, क्योंकि अगला जो एग्जाम है वो आपका थर्ड सितंबर का होना है, जिसका फॉर्म बिल्कुल आपका आने वाला है। जल्दी उसके अनाउंसमेंट मैं आपके सामने कर दूंगा बच्चा। लेकिन अगर NDA 2 2023 के हम एज क्राइटेरिया की बात करें तो सेकंड जनवरी 2005 से फर्स्ट जनवरी 2008, ध्यान से देखिएगा बच्चा कि अगर पर्टिकुलर इन डेट पे आपका जन्म हुआ है या इन बिटवीन इस डेट के आपका जन्म हुआ है तो इस फॉर्म को आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। तो बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, एज को ध्यान से देख लें, स्क्रीनशॉट भी ले लें बेटा, जिससे आप में एक पूरी क्लैरिटी आ जाए। फिर आ जाते हैं कि NDA फर्स्ट 2024, क्योंकि बच्चों का ये होता है कि सर मैं NDA फर्स्ट 2024 का अटेम्प्ट ट्राई करना चाहता हूं, क्या मैं उसके लिए एलिजिबल हूं? तो ऑब्वियसली एज ही आधार है उसके लिए। तो जैसे आपको पता है कि छः छः महीने पे एग्जाम होता है, तो छः महीने एज सरप्लस कर लीजिए, जो कि आपको 2023 सेकंड में दिख रही है। तो अगर हम छः महीने 2 जनवरी में ऐड करेंगे तो ये 2 जुलाई 2005 हो जाएगा बच्चा, और यहाँ 1 जनवरी में ऐड करेंगे तो 1 जुलाई 2008 हो जाएगा। दैट मीन NDA फर्स्ट 2024 के लिए जो एज का क्राइटेरिया होगा बच्चा वो सेकंड जुलाई 2005 से भैया फर्स्ट जुलाई दो हज़ार आठ तक का आपका क्राइटेरिया एज का हो जाएगा। ध्यान से देखते चलिए। फिर आते हैं NDA 2 2024। मान लीजिए NDA 2 2024 के लिए जाना, जैसे हमारे जो भी टेंथ के बच्चे हैं, जितने भी हमारे टेंथ के बच्चे हैं जिनका अभी रिजल्ट भी आ गया, मेरे सीबीएसई बोर्ड के जितने लाल हैं, बिल्कुल बेटा ये जो आपका NDA 2 2024 है इसके लिए आप एलिजिबल होते हैं। ये आपका पहला अटेम्प्ट है बेटा, इसलिए मैं कहता हूँ कि वाकई में अगर आपको नेशनल डिफेंस एकेडमी का हिस्सा बनना है तो टेंथ के बाद ही सबसे सही समय है, क्योंकि आपको मौका मिलता है कि एक साल बेहतरीन आप हमारी क्लासेस से जुड़ करके बोर्ड को भी और NDA को भी अच्छे से कवर करें, जिससे कि आप कैपेबल हो सकें जो आपका NDA सेकंड 2024 में एग्जाम होगा, जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे और उसमें आप अपीयरिंग में होंगे। इलेवंथ का एग्जाम डन होगा और ट्वेल्थ में आप इंटर कर चुके होंगे, उस एग्जाम के लिए आप बिल्कुल एलिजिबल होंगे। उसके लिए जो एज का क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है बच्चा, वो सेकेंड जनवरी 2006 से फर्स्ट जनवरी 2009 है। अब बहुत सारे मेरे सीबीएसई बोर्ड के बच्चे हैं जो इस एज को मीट कर रहे होंगे, मतलब वो एलिजिबिलिटी तय हो रही है बच्चा। अगर आप अपनी एज उठा के देख लें कि पर्टिकुलर इस डेट पे आपका जन्म हुआ है, इन बिटवीन आपका जन्म हुआ है, तो आप इसके लिए एलिजिबल है। फिर से कर देता हूँ, सेकेंड जनवरी, छः महीने और जुड़ गया, सेकेंड जनवरी 2006 से फर्स्ट जनवरी 2009 तक। वहीं बात करते हैं हम NDA फर्स्ट 2025 की। तो चलिए ये भी क्लियर कर लेते हैं, क्योंकि ये भी एक अपॉर्चुनिटी है जो बच्चे देंगे। जब आपका टेन प्लस टू डन हो जाएगा तब आप देंगे, और जो टेन प्लस टू के बच्चे वो भी देख सकते हैं अपना, जो इस बार टेन प्लस टू क्लियर किए हुए हैं। NDA फर्स्ट 2025 की बात करें बच्चा तो सेकंड जुलाई, फिर छः महीने जुड़ गया, सेकंड जुलाई 2006 से फर्स्ट जुलाई 2009 है। वहीं NDA 2 2025 की बात करें, सेकंड जनवरी 2007, छः महीने जुड़ गया, आपका फर्स्ट जनवरी 2010 है। और बाकी सेकंड जुलाई 2007 से फर्स्ट जुलाई 2000, ये NDA फर्स्ट 2026 तक का हो गया। तो ये एग्जैक्ट आज निकाल के रख दिया है। मैं कहूँगा इसका स्क्रीनशॉट आप प्रॉपर ढंग से रख लीजिए बच्चा, जिससे आज के बाद से इस चीज़ को लेकर आपके जहन में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। तो आशा करता हूँ ये क्लियर आपको हो चुका है। अगर ये क्लियर हो चुका है बेटा तो सबसे ज़बरदस्त तैयारी का समय है। कमर कस के लग जाओ यार और बस ठान लो कि this time sir I will crack the NDA sir, मैं NDA क्रैक करके रहूंगा। और NDA क्रैक कराने के लिए आपको कमिटमेंट देता है Major Kalshi Classes कि आप श्योर शॉट क्रैक करेंगे। educational qualification भी थोड़ा सा क्लियर कर दूं, इसमें भी अक्सर बच्चों में कंफ्यूजन मेरे को देखने को मिलती है। तो देखो बच्चा, फॉर आर्मी विंग आप national defence academy twelfth class pass, आप टेन प्लस टू पैटर्न आप school education equivalent examination conducted by the state education और यूनिवर्सिटी, ध्यान रखिएगा। आर्मी विंग के लिए आपका सिंपल टेन प्लस टू होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, फिर से जोर दे रहा हूं, आर्मी में जाने के लिए आप सिंपल टेन प्लस टू हो, मतलब आपका आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, साइंस से हो, बायो से हो, वोकेशनल कोर्सेज में क्यों, किसी भी चीज़ में आपने टेन प्लस टू कर रखा है, आप आर्मी में जाने के लिए नेशनल डिफेंस एकेडमी में एलिजिबल हैं। ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए आपको पूरी तरह से। लेकिन वहीं एयरफोर्स और नेवल विंग की जब बात आती है तो टेन प्लस टू में आपका साइंस स्ट्रीम होना बहुत ज़रूरी है। साइंस स्ट्रीम आप हैं, मतलब पीसीएम ग्रुप हैं, तभी आप एयरफोर्स और नेवी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। साथ ही साथ ध्यान रखिए, candidate who are appearing in the twelfth class under the ten plus two pattern of school education और equivalent examination can also apply for this examination. ये मैंने पहले ही बता दिया कि जितने भी बच्चे 2024 में इलेवेंथ का एग्जाम देंगे फरवरी मार्च मंथ में या अप्रैल मंथ में, तो उसके बाद जो 2024 का सितंबर अटेम्प्ट है, जो कि NDA सेकंड 2024 का अटेम्प्ट होगा, उसके लिए सारे के सारे बच्चे एलिजिबल हैं। इसलिए बेटा मैं जोर देता हूं कि अगर वाकई में नेशनल डिफेंस एकेडमी की तैयारी करना है तो आपको बिल्कुल हिस्सा बनना चाहिए एमकेसी के NDA फाउंडेशन के दो साल के प्रोग्राम का, जो वाकई में आपको फाउंडेशन दे देगा, जिससे शत प्रतिशत आप अपनी सफलता नेशनल डिफेंस एकेडमी में सुनिश्चित कर सकेंगे। Note, candidate appearing in the eleventh class exam are not eligible for this exam. Eleventh में बिल्कुल नहीं देना बेटा, इलेवंथ एग्जाम के बाद ही देना है। तो those candidate who have yet qualify the twelfth class or equivalent examination and allowed to appear in this UPSC examination should note that this is only a special concession given to them. तो ध्यान रखिएगा, ये अपीयरिंग के लिए ही केवल जो है अपॉर्चुनिटी दी जाती है और किसी के लिए अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं होती। इस बात को आपको ध्यान देके चलना है। तो this are the basically things which really I need to add in front of you, जो मैं आपको बताना चाह रहा था। मैं फाइनली यही कहना चाहता हूँ बच्चा कि it's a great opportunity, great and great opportunity, और इतने बढ़िया अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर उठाइए। टेंथ अगर क्लियर हो गया है तो टू ईयर फाउंडेशन प्रोग्राम में रखिए अगर सच में आपको फौज का हिस्सा बनना है। और अगर आप ट्वेल्थ क्लियर कर लिए हैं तो फटाफट आके टारगेट बैचेस का हिस्सा बनिए, जिससे आप शत प्रतिशत एग्जाम को क्लियर कर सकें। देश के one of the best team, best management कह सकते हैं कि बेहतरीन फिजिकल ग्राउंड, बेहतरीन हॉस्टल फैसिलिटी, बेहतरीन मटेरियल, बेहतरीन क्लासेस, बेहतरीन doubt counter facility, one of the best team of officers की, जो आपको बिल्कुल आपकी पर्सनैलिटी में भी अप टू the mark करे, क्योंकि NDA का सिलेक्शन दो स्टेजेस पे है बच्चा, एक रिटन है आपका और एक पर्सनैलिटी है, और दोनों ही प्रॉस्पेक्ट से बेहतर ढंग से काम करके ही आपको बेहतर बनाया जा सकता है। तो एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत शुभकामनाएं। बिल्कुल अब इंतजार नहीं होना चाहिए, अब NDA के लिए प्रहार होना चाहिए, और उसके लिए उठाइए फ़ोन, फटाफट करिए कॉल हमें nine six nine six double three double zero double three पर, और अपनी सीट फटाफट बुक करके हमारे साथ एक रियल तैयारी शुरू करिए यूपीएससी को क्वालिफाई करने की। एमकेसी है तो सब मुमकिन है और श्योर शॉट आपको सफलता मिलेगी नेशनल डिफेंस एकेडमी एग्जाम में। विश you all good luck. जय हिंद, जय भारत।